हाल ही में वाइरस की वज़े से more and more people are locked down at their home ऐसे environment में आपका घर clean होना बेहत जरूरी है आज इसी पर बात करेंगे और जानेंगे क्या है natural ways जिससे आपका घर healthy और fit रह सकता है इसके लिए मेरे साथ मौझूद है रिदी बेल है वास्तु expert है इनसे समझते हैं कि कैसे naturally आपका घर बिल्कुल secure रह सकता है क्या कर सकते हैं ऐसा क्या है natural ways जिससे हम लोग एकदम fit रहे और घर एकदम तीन रहे बहुत सारी तरीकें बहुत सारी ऐसी चीजें जो कि हम अपने आसपास incorporate कर सकते हैं बहुत सी चीजें जिनका हम intake कर सकते हैं और हमारे Indian culture में तो इतनी सारी natural चीजें और सबसे बात है कि वो natural चीजें हम खा भी सकते हैं हमारी body में भी strength परती हम अपने आसपास के जैसे कि हम बात करते हैं salt की for example salt क्या करता है जो हमारी body के white blood cells है उनको activate करता है और white blood cells जो है वही responsible होते हैं fight back करने में जब भी कोई injury या हमारे को कोई बीमारी होती है उसके लिए तो salt is very important to salt का intake तो करना ही करना प्लस जो है salt आप घर को सफाही करने में भी जो है salt को use कर सकते हैं जैसे आप पुचा लगाने में salt use कर सकते हैं आप अपने नहने के पाने में salt डाले और उससे नहाए तो उससे भी आपके skin के ऊपर जो वाइरसे हैं वो हटेंगे आप कौन से salt की बात करे हैं जो हम लोग अपने किछन भी उसकरते हैं या फिर rock salt Rock salt certainly Ayurveda certainly recommends rock salt which is more natural and which is certainly more healthy It's a continuous process and it's a long term process तो आपको regularly ये सब चीजों का intake करना होगा एक कैते हैं एक habit form एक lifestyle में अपने incorporate करना होगा तो फिर आप देखिए you will always stay healthy और क्या चीजें है ऐसी देखे plants plants का बहुत ज्यादा importance है तुल्सी की तो हम अकसर बात करते हैं कि तुल्सी में जो है बहुत से medicinal values है plus तुल्सी जो है environment को भी clean करते है एक और plant है जो की tree है जो की बहुत-बहुत important है और जिसके बारे में हम कभी-कभी भूल जाते है जो है वह है neem, neem का शिल्पी हर एक part has medicinal values चाहे वो neem के पते हो चाहे वो neem के फ्लार्स है चाहे वो neem की डंडी है या neem का बार्क है tree का सब में medicinal values होते है to clean the environment in fact जैसे गर्मिया पड़ती है तो मचर आ जाते है वो भी तभी आते है जब हवा गंदी होती है जैसे मैंने का था हवा गंदी होने से वाइरस आते हैं और इससे मचरों का भी घर में जादा हो हो जाता है तो वहां पे अगर आप नीम के पते जो है ड्राय के सुखा के उनको जलाएंगे तो उनकी फ्यूम्स में जो है वाइरस को किल करने की कापसिटी हो बहुत सी चीजे हैं अवारे नाच्रल में इन्वारमेंट में जो कि हम इंटेक भी कर सकते है और जो की हम कती आप नोर्मेंट को अमारे आसपास के क्ली करने में उसमें चीज आते है लूव्स यानिकी लॉंग तो लॉंग जो है ठाई उससे इम्मुनिटी तो तो वह बहुत अच्छा माना जाता है लौं के साथ साथ शिल्पी कपूर कैंफर कैंफर तो हमारे स्कृप्चर में लिखा हुआ है कि हवन में सामागरी में कैंफर जरूर रखें और उसका कारण ही यह लिखा हुआ है कि वह जो है जो इन्वार्मेंट में जो वाइरस से उसको कैंफर तो बिल्कुल ही मैं वैसे भी लोगों से कहते हूं कि रोज घर की में जो है कैंफर जरूर जलाए वो जो एक पॉजिटिविटी का महल तो क्रिएट करता ही करता है उसके साथ साथ वायरस को भी किल करता है उसकी फ्रेगनेंस है वह भी आपको काफी ज़्यादा एक वाज प्रम बहुत चीजैना अब बतारी है सपेशली जिवेस है घर को एनवार्म को साफ रकने के लिए और क्या कर सकते हैं देखें जैसे की सानिटाइजर्ज थैसे यसे निचूराल चीज़ें है चिमिकल सानिटाइजर्स तो हैं है अन् यрा सोटेंली गुट नाचरल वेनेगर में भी बहुत सी मेडिसनल वाल्यूस होती है इंफाक कई तरह के वेनेगर जिसमें आपल साइडर वेनेगर आता है वो तो सुर्टन इसके अलावा क्या बताएंगे आप यूर्स को इसके अलावा देखे जैसे मैंने इम्मुनिटी अपनी बढ़ाई है उसमें हल्दी का बहुत इंपर्टन रोल आता है इन फाक्त कई जगे मैंने देखा है कि लोग जो है पानी में हल्दी डालके उसको घर में स्प्रिंकल करते हैं तो हल्दी भी जो है उसमें एंटी इंफेक्शन एंटी वायरस जो है प्रॉपर्टी होती है और नेच्रल लाइट का भी कुछ है क्या है अरे नेच्रल लाइट तो सबसे इंपर्टन ए शिल्पी इस पेशली संलाइट जैसे मने शुरुवात में ही का था कि हावा पानी और लाइट जो है यह तीनों चीजें बहुत जादा इंपर्टन है इन्हीं के इंबैलंस से वायरस क्रियेट होते हैं तो अगर हम जड़ से प्रॉब्लम को हटाना चाहते हैं तो हमें नाच्रल लाइट और सबसे पहले मैं कौंगी टेक इंटेक मोर नाच्रल तिंग हमारे आसपास ही सारी चीजें हैं हम जो है इधर उदर ढूंते रहते हैं चीजों को कि कोई rocket science है कि हम वायरस को किल करना ऐसा देखे नहीं है यह अगैन I would say कि a doctor's opinion and doctors advice is very important but है यह natural चीजे है जैसे मैंने कहा कि अगर अपने lifestyle में इंकल्किट करेंगे तो all year round, it is not कि season बडलते time ही है या कभी कोई virus attack हो रहा है तभ हम यह सी सब चीजें करें अगर हम इसको all year round अपने lifestyle में incorporate करते हैं तो we will always stay healthy, हम खुद healthy भी रहेंगे और हमारे आसपास का जो environment है वो भी fresh और clean रहेगा तो काफी अच्छे tips आपने दिये हैं हमारे viewers को जाहिर सी बात है, अगर किसी भी virus से लड़ना है तो आपको medical सला जरूर लेनी है अगर आपको किसी भी तरह की problem हुई है लेकिन जो हमने आपको tips दी हैं, उससे आप अपने घर को naturally clean कर सकते हैं क्योंकि Indian tradition में काफी सारी ऐसी चीजे हैं जो आपके घर को fit रखती हैं और साहिर सी बात है, वो आपको safe भी रखती हैं कर दो आपको किसी बात हैं